तो एक बार फिर से स्वागत है आप सभी विद्यार्थियों का पैरामेडिकल के number 1 channel study with Ritesh में। तो दोस्तों आज की क्लास एकदम शानदार होने वाली है, क्योंकि आज की क्लास में हम लोग इकोनॉमिक्स यानी अर्थशास्त्र से संबंधित प्रश्नों को करेंगे। तो दोस्तों कल की क्लास में हम लोगों ने 1 से लेकर 20 तक क्वेश्चंस किया था। आज के इस वीडियो में, आज की इस क्लास में हम लोग 21 से क्वेश्चंस स्टार्ट करेंगे, ठीक है। तो चलिए बच्चों आज की क्लास को स्टार्ट करते हैं। तो क्लास को स्टार्ट करने से पहले यदि आप लोग इस चैनल पे नए हो, पहली बार हो, तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लो और बेल आइकन को हिट कर लो। और दोस्तों क्लास पीडीएफ के लिए आप लोग हमारे टेलीग्राम ऐप से भी जुड़ जाइए, वहां पर आपको हर एक क्लास का जो है पीडीएफ भी दिया जाएगा। और इन दिनों लगातार जो है मॉक टेस्ट भी चल रहा है, तो आप लोग वहां फ्री में मॉक टेस्ट भी दे सकते हैं, ठीक है। हाँ जी, तो चलिए बच्चों आज की क्लास को स्टार्ट करते हैं। तो पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे, चलिए स्टूडेंट क्वेश्चन है, निम्न में से राज्य सरकार द्वारा लगाए जाने वाला कर है। तो जल्दी से बता दीजिए राज्य सरकार द्वारा लगाए जाने वाला टैक्स कौन है इन चारों में से। पहला ऑप्शन है भू राजस्व कर, या दूसरा ऑप्शन है, देखिए ये भू राजस्व कर है, दूसरा ऑप्शन है मनोरंजन कर, तीसरा ऑप्शन है पथ कर, चौथा ऑप्शन है उपरोक्त सभी। बिल्कुल फास्ट आंसर कीजिएगा, बहुत ही वीवीआई क्वेश्चन हो जाता है। तो बच्चों वेरी गुड, यदि आपने जवाब दिया है ऑप्शन नंबर डी, जी हाँ दोस्तों, यदि आपका जवाब ऑप्शन डी आ रहा है then आप लोगों का आंसर सही है। तो बच्चों याद रखना है राज्य सरकार द्वारा लगाए जाने वाले कर कौन कौन से हैं, तो भू राजस्व कर, मनोरंजन कर, पथ कर, या फिर बोल सकते हो व्यवसाय पर कर, ठीक है, व्यवसाय पर कर ये भी जो है राज्य सरकार द्वारा लगाया जाता है। और इसके बाद कृषि आय पर कर, कृषि आय पर कर ये भी जो है राज्य सरकार के द्वारा लगाया जाता है। और साथ ही साथ है बच्चों आपको ये भी याद रखना है रोजगार पर कर, रोजगार पर कर। तो ये इतने सारे जो हैं आपको याद रखना है, ठीक है। जितने सारे टैक्सेस हैं यानी व्यवसाय, कृषि, रोजगार, ये सब जो है ना राज्य सरकार द्वारा लगाए जाने वाला टैक्सेस है, राज्य सरकार द्वारा लगाए जाने वाला कर है, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। चलिए स्टूडेंट अगला प्रश्न है वैट किस प्रकार का कर है, बताइएगा। वैट जो है VAT ये किस प्रकार का कर है? अप्रत्यक्ष, प्रत्यक्ष, ए और बी दोनों, या उपरोक्त में से कोई नहीं। बिल्कुल फास्ट आंसर कीजिएगा स्टूडेंट, बिल्कुल ऐसे ही प्रश्न जो है आपको पैरामेडिकल के परीक्षा में देखने को मिल जाएंगे। तो वेरी गुड स्टूडेंट, यदि आपने जवाब दिया है ऑप्शन ए then आप लोगों का आंसर सही है। तो बच्चों ध्यान देना है कि वैट जो है किस प्रकार का कर होता है, तो ये अप्रत्यक्ष कर होता है जो किसी भी वस्तु और सेवा पर लगाया जा सकता है, ठीक है। बात करेंगे बच्चों वैट का फुल फॉर्म, कोई बता सकता है स्टूडेंट वैट का फुल फॉर्म क्या होता है?
हाँ जी, जल्दी से बताइए वैट का फुल फॉर्म क्या होता है। चलिए जल्दी से बताइए, मैं हर एक स्टूडेंट का आंसर देख रहा हूँ, कई बार मैं बता चुका हूँ ये, ठीक है। अगर आप लोग रेगुलर क्लासेस करते हैं तो आप लोग को मैं बता चुका हूँ। तो वैट का फुल फॉर्म क्या होता है? Very good student, value added tax. V से वैल्यू, ए से क्या हो जाएगा एडेड, और टी से क्या हो जाएगा बच्चों टैक्स हो जाएगा। तो ध्यान देना है वैल्यू एडेड टैक्स होता है, ठीक है, और ये किसी भी वस्तु या सेवा पर लगाया जाता है, ठीक है। अच्छा तो स्टूडेंट बात करेंगे अब वैट की शुरुआत की कब की गई, यानी भारत में वैट कब से लागू हुआ, वैल्यू एडेड टैक्स कब से लागू हुआ, भारत में वैट कब से लागू हुआ। देखिए ये सब लिख लीजिएगा, इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है, ठीक है। तो भारत में वैट जो है कब से लागू हुआ, तो बच्चों ये ध्यान देना है आपको 1 अप्रैल 2005 को, ठीक है, 1 अप्रैल 2005 को जो है भारत में ये लागू हुआ था। तो भारत में वैट कब लागू हुआ था? 1 अप्रैल 2005 को। चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। चलिए स्टूडेंट अगला प्रश्न है, भारतीय जीवन बीमा निगम की स्थापना कब की गई थी? यानी भारतीय जीवन बीमा निगम यानी life insurance corporation of India की स्थापना कब की गई थी? सितंबर 1956 में, नवंबर 1957 में, जनवरी 1958 में या मार्च 1959 में? जल्दी से जवाब दीजिएगा, भारतीय जीवन बीमा निगम की स्थापना कब की गई थी? बिल्कुल फास्ट, जी हाँ दोस्तों बिल्कुल फास्ट बताना है। तो वेरी गुड, यदि आप लोग आंसर दे रहे हैं ऑप्शन ए, then आप लोग का आंसर सही है। तो बच्चों याद रखना है LIC, देखो इसी को LIC कहते हैं, यानी life insurance corporation of India, ठीक है। इसकी स्थापना कब की गई थी बच्चों? तो 1 सितंबर को की गई थी, 1 सितंबर 1956 ईस्वी को की गई थी। बात करेंगे इसका हेड क्वार्टर के बारे में, तो हेड क्वार्टर कहाँ है स्टूडेंट, हेड क्वार्टर कहाँ है इसका? तो याद रखना है कहाँ है, मुंबई में है, ठीक है, कहाँ है, मुंबई में है, आपको याद रखना है। चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। चलिए स्टूडेंट अगला प्रश्न आ जाता है, निम्न में से कौन सी संस्था शेयर बाजार यानी शेयर मार्केट पर नियंत्रित रखती है? बताइए, रिजर्व बैंक, सेबी, UTI या वित्त मंत्रालय। जल्दी से बताइएगा बच्चों, शेयर मार्केट है ना, शेयर मार्केट पे इन चारों में से कौन सी संस्थाएं नज़र रखती है या नियंत्रण रखती है, उसको कंट्रोल करके रखती है शेयर मार्केट को? जल्दी से बता दीजिए स्टूडेंट। तो वेरी गुड स्टूडेंट, यदि आपने जवाब दिया है ऑप्शन बी, then आप लोगों का आंसर सही है। तो बच्चों कौन सी संस्था है जो शेयर बाजार पर नियंत्रित रखती है? तो यह है सेबी। सेबी, इसका फुल फॉर्म क्या होता है स्टूडेंट? इसका फुल फॉर्म होता है S से सिक्योरिटी, ई से एक्सचेंज, बी से बोर्ड, आई से इंडिया। तो इसका फुल फॉर्म पूरा क्या हो जाता है? Security and exchange board of India, ठीक है। हाँ जी, चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अच्छा एक दो क्वेश्चन और है, देखिए अब देखिए स्टूडेंट इसी में एक क्वेश्चन और बन जाता है, क्रिएट हो जाता है कि मुंबई स्टॉक एक्सचेंज, जी हाँ दोस्तों मुंबई स्टॉक एक्सचेंज जो है ये किससे संबंधित है? देखिए एक दे देगा निफ्टी, एक दे देगा सेंसेक्स, बताइए तो किससे संबंधित है?
देखिए मुंबई स्टॉक एक्सचेंज जो है ये निफ्टी से संबंधित है या सेंसेक्स से संबंधित है? तो बच्चों याद रखना है किस चीज़ से संबंधित है ये, बिल्कुल फास्ट। हाँ जी, तो ये संबंधित है बच्चों सेंसेक्स से, ठीक है, सेंसेक्स से, ठीक है, हाँ जी। चलिए अब देखिए इसी में एक क्वेश्चन और आता है बच्चों, पूछा जाता है बुल और बियर। जी हाँ दोस्तों, बुल और बियर शब्द जो है ये किस चीज़ से संबंधित है? तो आप लोगों ने सुना होगा बुल और बियर ये किस चीज़ से संबंधित है। चलिए ऑप्शन दे देता हूँ, बैंकिंग सुधार से या फिर शेयर बाजार से। जल्दी से बता दीजिए, बैंकिंग सुधार से या शेयर बाजार से, जल्दी से बताइए, बिल्कुल फास्ट। बुल और बियर, बुल एंड बियर ये जो शब्द है ये किस चीज़ से संबंधित है? तो बच्चों ये शेयर बाजार से संबंधित है, तो ये भी याद रखना है, ठीक है, शेयर बाजार से संबंधित है। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। चलिए स्टूडेंट अगला प्रश्न आ जाता है, भारतीय लघु उद्योग विकास बैंक, भारतीय लघु उद्योग विकास बैंक यानी जिसको सिडबी कहा जाता है, उसका मुख्यालय कहाँ है? देखिए सिडबी यानी SIDBI, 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 SIDBI का मुख्यालय कहाँ है बच्चों? देखिए सिडबी यानी भारतीय लघु उद्योग विकास बैंक, यानी इंग्लिश में इसको क्या बोलेंगे? Small Industries Development Bank of India. इसका मुख्यालय कहाँ है, इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? तो दोस्तों याद रखना है कहाँ है, लखनऊ में है। कहाँ है? लखनऊ में है। चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। चलिए स्टूडेंट अगला प्रश्न है, भारत का सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व वाला राज्य कौन सा है? उत्तर प्रदेश, बिहार, राजस्थान या बंगाल? बिल्कुल फास्ट बताइएगा, भारत का सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व वाला राज्य कौन सा है? जल्दी से बिल्कुल फास्ट, ये मैं बता चुका हूं आप लोगों को, भारत का सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व वाला राज्य कौन सा है? तो very good student, Uttar Pradesh answer है, बिहार है, राजस्थान है, बंगाल है। जल्दी से आंसर कीजिए। तो वेरी गुड, यदि आपने जवाब दिया है ऑप्शन नंबर बी, then आप लोगों का आंसर सही है। हाँ जी सही है। अब यदि मैं आप लोगों से ये पूछूं सबसे कम जनसंख्या घनत्व वाला राज्य, जल्दी से बताइएगा सबसे कम। जी हाँ दोस्तों, सबसे कम जनसंख्या घनत्व वाला राज्य, सबसे कम जनसंख्या घनत्व वाला राज्य कौन सा है? तो बिल्कुल फास्ट बताइएगा, सबसे कम जनसंख्या घनत्व वाला राज्य कौन सा हो जाएगा? तो ये हो जाएगा अरुणाचल प्रदेश, याद रखना है, ठीक है। सबसे कम बात पूछे तो याद रखना है अरुणाचल प्रदेश हो जाएगा। तो सबसे कम जनसंख्या घनत्व वाला राज्य अरुणाचल प्रदेश हो जाएगा। चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। चलिए स्टूडेंट अगला प्रश्न है, वर्ष 2011 की जनगणना के अनुसार भारत की जनसंख्या में वार्षिक वृद्धि दर कितने प्रतिशत है? यानी 2011 की जनगणना के अनुसार भारत की जनसंख्या में वार्षिक वृद्धि दर जो है कितने प्रतिशत है? 2.24% है, 2.17% है या 1.97% है या 1.20% है। बिल्कुल फास्ट आंसर करना है, हर एक विद्यार्थी जवाब देंगे।
बिल्कुल फास्ट। तो जी हाँ दोस्तों, यदि आपने आंसर दिया है ऑप्शन सी यानी 1.97%, then आप लोग का आंसर सही है। तो याद रखना है 2011 की जनगणना के अनुसार भारत की जनसंख्या में वार्षिक वृद्धि का जो दर था वो कितना था? 1.97, ठीक है, 1.97 था, आपको याद रखना है। अब स्टूडेंट यदि मैं आप लोगों से एक क्वेश्चन और पूछ लूँ कि वर्ष 2011 की जनगणना के अनुसार भारत का जो लिटरेसी रेट था, भारत की जो साक्षरता दर थी वो क्या थी, बताइए। देखिए वर्ष 2011 की जनगणना के अनुसार भारत की साक्षरता दर कितने प्रतिशत थी? तो बच्चों याद रखना है कितने प्रतिशत थी, 73% थी, ठीक है, 73% थी। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अच्छा स्टूडेंट, एक प्रश्न और भी यहाँ से पूछा जाता है, आप लोग बताइए तो भारत की जो पहली जनगणना हुई थी उस समय भारत का वायसराय कौन था? देखिए प्रश्न ऐसे पूछा जा सकता है बच्चों, भारत की पहली जनगणना, भारत की जो पहली जनगणना हुई थी तो भारत की पहली जनगणना के समय भारत का वायसराय कौन था? भारत का वायसराय कौन था बता दीजिए, भारत का वायसराय कौन था? तो भारत की पहली जनगणना के समय भारत का वायसराय कौन था? तो ये था बच्चों लॉर्ड मेयो। जी हाँ दोस्तों, याद रखना है लॉर्ड मेयो, ठीक है, याद रहेगा बच्चों, हाँ जी, तो याद रखना है। चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। चलिए स्टूडेंट अगला प्रश्न आ जाता है, ध्यान दीजिएगा। अगला क्वेश्चन है, भारत में आर्थिक सर्वेक्षण सरकारी तौर पर प्रकाशित किया जाता है किसके द्वारा? योजना आयोग द्वारा, वित्त आयोग द्वारा, वित्त मंत्रालय द्वारा, कार्ड द्वारा। जल्दी से बताइएगा, भारत में आर्थिक सर्वेक्षण सरकारी तौर पर प्रकाशित किया जाता है किस आयोग के द्वारा या किस मंत्रालय के द्वारा? जल्दी से बता दीजिएगा बच्चों। हाँ जी, वेरी गुड, शाबाश। यदि आपने जवाब दिया है ऑप्शन सी यानी वित्त मंत्रालय द्वारा, then आप लोगों का आंसर सही है, ठीक है। तो भारत में आर्थिक सर्वेक्षण सरकारी तौर पर प्रकाशित किया जाता है किसके द्वारा? वित्त मंत्रालय के द्वारा किया जाता है, आपको ये याद रखना है। चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ, ठीक है, हाँ जी, चलिए स्टूडेंट अगला प्रश्न है, देश का सबसे बड़ा वाणिज्यिक बैंक कौन सा है, यानी सबसे बड़ा कमर्शियल बैंक कौन सा है? ICICI या भारतीय रिजर्व बैंक या भारतीय स्टेट बैंक या HDFC bank. बिल्कुल फास्ट आंसर कीजिएगा, देश का सबसे बड़ा कमर्शियल बैंक कौन सा हो जाता है? देखिए वाणिज्यिक बैंक कहने का मतलब क्या बच्चों, वाणिज्यिक बैंक कहने का अर्थ ये होता है कि बच्चों ऐसा बैंक जो ऋण वगैरह देता हो व्यापार शुरू करने के लिए, यानी मतलब सरल तरीके से हर एक चीज़ हो जाता है, उसी को हम लोग वाणिज्यिक बैंक कहते हैं। तो देश का सबसे बड़ा वाणिज्यिक बैंक कौन सा है? जल्दी से जवाब दीजिए स्टूडेंट।
तो वेरी गुड, सबका सही आंसर है लगभग, तो भारतीय स्टेट बैंक। जी हाँ दोस्तों, ऑप्शन नंबर सी जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। चलिए स्टूडेंट ध्यान दीजिएगा, अगला क्वेश्चन है, केंद्र सरकार के बजट के चालू खाते में व्यय की सबसे बड़ी मद है। सबसे बड़ी मद कौन सी है? रक्षा व्यय, किसानों की सब्सिडी या सामाजिक सेवाओं पर व्यय या ब्याज भुगतान। बिल्कुल फास्ट आंसर देना है क्वेश्चन को, एक बार मैं फिर से बोल देता हूँ। केंद्र सरकार के बजट के चालू खाते में व्यय की यानी खर्च की सबसे बड़ी जो मद है वो क्या है? तो वेरी गुड स्टूडेंट, जी हाँ दोस्तों, ये क्वेश्चन आ चुका है आपके पैरामेडिकल में पूछा जा चुका है, ठीक है। तो याद रखना है क्या होगा, ब्याज भुगतान। तो ऑप्शन डी यदि आप लोग आंसर दे रहे हैं then आप लोगों का आंसर सही है, ठीक है। तो चलिए बढ़ते हैं अब अगले क्वेश्चन की तरफ। चलिए स्टूडेंट, अगला प्रश्न है, भारत का कितना परसेंट आबादी कृषि उद्योग पर निर्भर है? 60%, 70%, 58.9% या अन्य। जल्दी से बता दीजिएगा, भारत का कितना परसेंट आबादी कृषि उद्योग पर निर्भर है? तो जी हाँ दोस्तों, यदि आपने जवाब दिया है ऑप्शन सी यानी 58.9% आबादी जो है ये कृषि उद्योग पर निर्भर है। बात करेंगे स्टूडेंट, देखिए कृषि की बात आई है तो बच्चों आप लोग बता सकते हो अर्थव्यवस्था के क्षेत्रों में कृषि को किस में रखा गया है? प्राथमिक में, द्वितीयक में, किस में रखा गया है बताइए। तो कृषि जो है इसको अर्थव्यवस्था में प्राथमिक में रखा गया है या द्वितीयक में रखा गया है? जल्दी से बताइए। कल ही मैंने बताया था, इकोनॉमिक्स का ही क्वेश्चन है। यानी अर्थव्यवस्था के क्षेत्रों में कृषि को जो है किसमें शामिल किया गया है? प्राथमिक में या द्वितीयक क्षेत्र में? प्राथमिक क्षेत्र में या द्वितीयक क्षेत्र में? तो वेरी गुड स्टूडेंट, इसको प्राथमिक क्षेत्र में जो है शामिल किया गया है। बात करेंगे कृषि किस सूची का विषय है, तो बच्चों आप लोग को पता होगा कृषि को संविधान में राज्य सूची में रखा गया है, है ना। तो ये जो है राज्य सूची में है। कृषि हो गया, सिंचाई हो गया, ये सब किस सूची के अंतर्गत आ जाते हैं बच्चों? कृषि, सिंचाई, तो ये सब जो है ना राज्य सूची के अंतर्गत आ जाते हैं, ठीक है। हाँ जी, चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। चलिए स्टूडेंट, अगला प्रश्न है, निम्न में कौन से देश में मिश्रित अर्थव्यवस्था है? जल्दी से बता दीजिए किस देश में मिश्रित अर्थव्यवस्था है? अमेरिका, भारत, चीन, रूस। बिल्कुल फास्ट। तो वेरी गुड स्टूडेंट, यदि आप लोग आंसर दे रहे हैं ऑप्शन नंबर बी, जी हाँ दोस्तों ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। हाँ जी, तो देखिए यहाँ पे बात आई है मिश्रित अर्थव्यवस्था।
चलिए स्टूडेंट, अगला प्रश्न है, उपभोक्ता अधिकार दिवस कब मनाया जाता है? जी हाँ दोस्तों, उपभोक्ता अधिकार दिवस कब मनाया जाता है? 17 मार्च, 15 मार्च, 19 अप्रैल या 22 अप्रैल। बिल्कुल फास्ट आंसर कीजिएगा, प्रत्येक बच्चे आंसर देंगे। उपभोक्ता अधिकार दिवस, जी हाँ दोस्तों, उपभोक्ता अधिकार दिवस कब मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है 15 मार्च को। जी हाँ दोस्तों, ऑप्शन नंबर बी जो है इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो चलिए दोस्तों, आज की इस क्लास में इतना ही, ठीक है। मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में नई जोश के साथ, नई उमंग के साथ। और कल से जो है मेरा प्रयास रहेगा कि एकदम मैराथन क्लास लेकर आऊँ आप सभी बच्चों के लिए, यानी ऐसा क्लास जिसमें हर एक सब्जेक्ट से क्वेश्चंस रहें। तो इसके बारे में आप लोग की क्या जानकारी है, क्या राय है, आप लोग वीडियो के कमेंट सेक्शन में ज़रूर रिप्लाई दीजिएगा। चलिए बाय बाय।